दक्षिण अमेरिकी मौसम की स्थिति से फसल की पैदावार को प्रभावित करने वाली चिंताओं के चलते सोयाबीन की कीमतों में तेजी देखने को मिली है। दरअसल विशेष रूप से प्रमुख दक्षिण अमेरिका कृषि क्षेत्रों में मौसम के पैटर्न पर केंद्रित रहा है। दूसरी ओर अर्जेंटीना बारिश की भारी कमी का सामना कर रहा है, जो फसल के विकास के लिए खतरा पैदा कर सकता है। इसके विपरीत उत्तरी ब्राजील में लगातार बारिश हो रही है, जिससे सोयाबीन की फसल में देरी हुई है। फिलहाल ऐसी परिस्थितियों के चलते सोयाबीन की कीमतों में निचले स्तरों पर खरीदारी लौटती दिखाई दे रही है। साथ ही देखा जाए तो पश्चिम एशिया में तनाव की वजह से परिवहन व्यवधान के कारण देश में खाद्य तेलों की आपूर्ति कम हो सकती है। देश में सॉफ्ट oil का आयात कम हुआ है और हाजिर मांग बढ़ने पर खाद्य तेलों के मामले में दिक्कत आ सकती है। जो आयात हुआ भी है, वह अधिक लंबे मार्ग से आने के कारण उसके आने में समय लग सकता है। दूसरी ओर देश के खाद्य तेल व्यापारियों के पास खाद्य तेलों का स्टॉक बनाने में दिक्कत हो रही है। वे केवल उतनी ही खरीद करते हैं जितने की उन्हें आवश्यकता होती है। ऐसे में माना ये जा रहा है कि मौजूदा स्थिति आगे जाकर तेल तिलहन उत्पादन को प्रभावित कर सकती है, क्योंकि sarson, सोयाबीन, मूंगफली आदि बोने से किसानों को उतना फायदा नहीं है, जहां इनमें से कई फसलों के लिए मंडियों में किसानों को न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP से कम दाम की पेशकश की जाती है। इसके मुकाबले मोटे अनाज में किसानों को अधिक फायदा मिलने का भरोसा है और इनकी प्रति हेक्टेयर उत्पादकता भी सोयाबीन, sarson से कहीं अधिक है। ऐसे में डर यह है कि किसान sarson, मूंगफली, सूरजमुखी, सोयाबीन, बिनौला की जगह मोटे अनाज का रुख कर लें। जब किसानों के उत्पाद बाजार में खपेंगे नहीं और MSP से भी कम कीमत उन्हें मिलेगी तो प्रति हेक्टेयर अधिक उत्पादकता वाले मोटे अनाज की तरफ उनका रुझान बढ़ सकता है। Bureau report, market times TV.